हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। जैसे कि आप सब जानते हो, ganesh chaturthi आने वाला है और गणेश जी का एकदम प्रिय खाना modak, उसे हम mould से और बगैर mould से घर पे आसानी से कैसे बनाएंगे उसकी रेसिपी देखेंगे। तो चलिए रेसिपी को देखते हैं।
Modak बनाने के लिए सबसे पहले हम फिलिंग बना लेंगे। उसके लिए यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, इसमें हम डालेंगे एक टीस्पून जितना घी। जैसे घी गर्म होके पिघल जाता है, हम इसमें डालेंगे एक कप जितना फ्रेश नारियल। अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है तो ही आप फ्रोजन नारियल का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप फ्रेश नारियल का इस्तेमाल कर रहे हो तो modak में ताजगी बरकरार रहेगी। इसे लगभग 30 सेकेंड्स टू 1 मिनट के लिए इसे भूनना है, तक इसकी खुशबू घर में फैलने लग जाए। अगर आप इसे ज़्यादा भूनोगे तो ये च्यूई हो जाएगा। अब हम इसमें डालेंगे आधा कप जितना गुड़। यहाँ पे हमने गुड़ को मिक्सी में एक बार चर्न करके दरदरा कर लिया है। अगर आपको गुड़ नहीं पसंद है तो यहाँ पे आप ब्राउन शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। फ्लेम को एकदम धीरे कर देंगे और इस सारे मिश्रण को धीरे-धीरे पकाते जाएंगे। हमें इसे पकाते जाना है जब तक इसमें गुड़ मेल्ट न हो जाए। हम इस मिश्रण को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ तब तक पकाना है जब तक गुड़ मेल्ट न हो जाए। अगर आप इसे ओवर कुक करोगे तो ये मिश्रण एकदम हार्ड हो जाएगा। जैसे ही गुड़ पिघल जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे मिश्रण एक साथ आ जाएंगे और पैन को रिलीज करने लगेगा। अब हम इस मिश्रण को ठंडा करने के लिए रख देंगे। जिससे ये ठंडा हो जाता है ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। Modak के लिए फिलिंग बनके तैयार है। Modak बनाने के लिए हम डो लगा लेंगे। उसके लिए यहाँ पे हमने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे एक कप चावल का आटा। यहाँ पे हमें दरदरा आटा का इस्तेमाल नहीं करना है, एकदम बारीक चावल के आटे का इस्तेमाल करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे वन एट टीस्पून नमक। नमक डालने से इसका स्वाद बैलेंस हो जाएगा। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। उसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून जितना देसी घी। अब इसका डो लगाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे एकदम उकलता हुआ पानी। यहाँ पे हम एक गिलास जितना उबलता हुआ गर्म पानी डालेंगे। जैसे आप जानते हो इसमें बहुत ही ज़्यादा उबलता हुआ पानी हमने डाला है, तो स्पैचुला की मदद से हम इस मिश्रण को अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक डो फॉर्म कर लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अच्छा सा स्मूथ डो बन के तैयार है। अब हम इसको ढक देंगे और इसे पाँच से छः मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको एक बार चेक कर लेंगे और हाथों की मदद से इस डो को एक बार अच्छे से मसल लेंगे। जैसे आप देख सकते हो हमारा डो अच्छे से गूंद के तैयार है। अब हम इस डो से modak बना लेंगे। जैसे हमने बताया था हम ट्रेडिशनल वे से modak बना रहे हैं, तो इस तरह से modak का कोई भी mould हम ले सकते हैं। यहाँ पे हमने इस mould को ग्रीस कर लिया है। अब हम इसको अच्छे से क्लोज करके इस तरह से प्रेस कर लेंगे। चावल के आटे से जो डो हमने बनाया था उस डो को हम लेंगे और इसके अंदर स्टफ करते हुए फिल करेंगे। यहाँ पे हमें ध्यान रखना है इस डो को हम अच्छे से अंदर तक फिल करेंगे और इसे अच्छे से प्रेस करते हुए फिल करेंगे।
इस तरह से करने से modak का शेप परफेक्टली आएगा। अब जो इसके अंदर होल हमने बनाया था, इस होल के अंदर जो फिलिंग हमने रेडी किया था, जो नारियल और गुड़ का, उसको हम इसमें फिल करेंगे। इस तरह से स्टफिंग को अच्छे से फिल करने के बाद इसके ऊपर चावल के आटा का एक लेयर लगाएंगे और इस स्टफिंग को क्लोज कर देंगे। इसे क्लोज करते हुए जो भी इसका एक्सेस पार्ट है, ये सारे एक्सेस पार्ट को हम रिमूव कर देंगे। हमने modak को शेप दे दिया है, अब हम इसको खोलेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कितने अच्छी तरह से हमारा modak बनके तैयार है। ये देखिए दोस्तों, कितना परफेक्ट शेप बनके तैयार है। इसी तरह हम सारे modak को तैयार कर लेंगे। जिन किसी के पास भी modak के मोल्ड्स नहीं है वो भी modak बना सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे हमने चावल के आटे को लिया है और इसको हम उंगली की मदद से थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे और जो स्टफिंग हमें चाहिए, जितना क्वांटिटी में चाहिए, हम उसको इसके अंदर रख देंगे। इस स्टफिंग को डो के अंदर रख देंगे और डो को इस तरह से चारों ओर सील करते हुए पैक कर लेंगे और इसको एक गोल आकार दे देंगे। अब हम इसके ऊपर की तरफ से इस तरह से प्रेस करेंगे, फिर जो नीचे का पोर्शन है उसे अच्छे से एक बार गोल कर लेंगे और एक बार फिर से जो ऊपर का पोर्शन है उसे एक बार अच्छे से शेप दे देंगे और ऊपर पॉइंटली रख लेंगे। अब इसे परफेक्ट mould वाले modak बनाने के लिए फोक की मदद से इस तरह से शेप करते जाएंगे और इसे एक परफेक्ट आकार दे देंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो जो modak हमने हाथों से बनाया था और जो mould में बने हैं ये ऑलमोस्ट सेम लग रहे हैं। अब हम इन सारे modak को स्टीम करने के लिए स्टीमर में रख देंगे। यहाँ पे हमने ऑलरेडी स्टीमर को प्रीहीट कर लिया है। अब हम इसके अंदर एक बटर पेपर लगाएंगे या फिर एक पार्चमेंट शीट लगाएंगे। स्टीमर में पार्चमेंट पेपर लगाना ऑप्शनल है, पर इसमें होल्स बहुत बड़े हैं, इसके लिए हम इसमें पार्चमेंट पेपर लगा रहे हैं और इसे हमने ऑलरेडी ग्रीस कर लिया है। जितने भी modak हमने बनाए थे सारे modak हम इसमें रख देंगे और इसे स्टीम कर लेंगे। लगभग हम इसे 15 से 20 मिनट तक स्टीम करेंगे। अगर आप इसे ओवर स्टीम करोगे तो एकदम च्यूई हो जाएगा। 15 मिनट हो चुके हैं और हमारे modak भी अच्छे से स्टीम होके तैयार हैं। अब हम इसे प्लेट करेंगे। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से modak आप भी बनाइए और गणेश जी को प्रसन्न कीजिए। उसी के साथ साथ आपके सारे फैमिली मेंबर्स आपसे प्रसन्न हो जाएंगे। See you in the next recipe. Till then, take care and bye.